हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माइ चैनल आई होप आप सभी अच्छे होंगे फ्रेंड्स आप सभी लोगों ने एससे छेसे टेयो वन के एक्जिमिनेशन दिया हुआ हैं साथे साथ आपका एंसर की भी आ चुका है और अब आप हम लोग बात करने वाले हैं कि आफटर एंसर क हमारा कट ओफ क्या होगा नर्मालाजिशन में मार्क्स हमारे कितने बढ़ सकते हैं यह बहुत जादा मैचा करता है कि निंपर आपके कितने बढ़ रहे हैं तो आप लोग धेहन से चुनेगा आप लोग जिस भी कैटेग्री में हैं तो आप लोग देख लिजेगा कि उस में आपके cut off से रहेंगे। वहीं बात करतेएं, EWS incredemary का कुक्त होगा वह 135 हो 105 के बीच से ST category में जो cut off होगा वो 105 to 110 के बीच में cut off रहेंगे आप लोग सारे category में देखिए 5 से 10 नमब का difference है इतना difference आपको देखने के लिए मिलेगा हम लोग बात करते हैं कि आपके जो भी answer की में आपका जीतना marks आपके सही हो रहा है उससे आप 15 to 20 marks आप अपने प्लस रखिए क्योंकि नॉर्मलाइशन में 15 to 20 marks आपके बढ़ते ही हैं तो आप इतना marks को एजूम करके देखिए और देखिए कि cut off फिर आपका कितना हो रहा है और किस केटेगरी में आप हैं अच्छे से देखकर आप analysis कर लिजेए friends तो friends I hope यह information आपके लिए बहुत ज़्यादा useful होंगे तो मेरे चैनल पर subscribe करके और bell icon को प्रेस करने नहीं भूलेगा Thank you so much for watching this video